साथियों जय भीम, मैं हूं parag mahendra, आप देख रहे हैं the think. Budget 2023, budget 2023 आ चुका है। nirmla sitharaman ने अपने बजट को पूरे भारत को सुना चुका है, लेकिन इस बजट से पूरे भारत ने बहुत उम्मीदें लगाई थी कि पिछले बजट के बाद में इस बजट पर कुछ तो भी ऐसा परिवर्तन होगा जो परिवर्तन पूरे भारत को एक नए, एक नए दिशा की ओर लेके जाएगा। लेकिन अब जब देखें तो बजट के अंदर में काफी सही, काफी गलत और तमाम तरीके से पूरे सोशल मीडिया पर लोग तंज कस रहे हैं और मैं मनुवादी मीडिया भी इस बजट को लेकर अपना तर्क दे रहा है। पूरी बातचीत आज की इस बजट पर करेंगे और बताएंगे आपको कि किस प्रकार 2023 के इस बजट में बहुजनों को, इस देश के बहुसंख्यक लोगों को क्या मुनाफा हुआ, क्या मिला, क्या उनके हाथ में आया, उनकी जेबों में क्या फिर से एक बार आर्थिक मंदी आई या फिर उनके बाद उनके जो जेब में थोड़ा बहुत जो पैसा बचा हुआ था वो भी कहीं ना कहीं छीन लिया गया है। तो आज हमारे साथ में है बहु हमारे the think के रिपोर्टर engineer sneha और साथ ही हमारे the think के एंकर, पूछेंगे इनसे, बातचीत करेंगे किस प्रकार ये 2023 का nirmla sitharaman और भारतीय जनता पार्टी के माध्यम से जो बजट लाया गया है और इस बजट को लेकर क्या मानना है, क्या इसमें बहुजन समाज को मिला है या नहीं मिला है, क्या बताएंगे आज के इस 2023 के बजट को लेकर।
देखिए, ये बजट जो होता है, सबसे पहले हमको ये समझना पड़ेगा कि बजट क्या चीज़ होती है। बजट होता है लेखा जोखा, एक ऐसा दस्तावेज जिसमें कि आंकड़े हो और आंकड़ों में ये बताया जाए कि फलाने जगहों के लिए, फलाने चीज़ों के लिए, फलानी योजनाओं के लिए हमने इतना बजट रखा है या इतना अमाउंट हमने रखा है। लेकिन जब आप nirmla sitharaman का अगर आप स्पीच सुनते हैं पूरा, तो उसमें आपको ये समझ आएगा कि आंकड़े गायब हैं। सारा का सारा जो भाषण है या फिर सारा जो उन्होंने अपनी बात कही है वो थेरोटिकल है। और जब डॉक्यूमेंटेशन की बात की तो उन्होंने अपलोड कर दिया और पीडीएफ फाइल में सारा डॉक्यूमेंटेशन अपलोड कर दिया। अब जब उसको पढ़ो तो आपको ये समझ में आ रहा है, वो ये कह रहे हैं कि हमने इतनी टॉयलेट्स बनाई हैं, वो ये बता रहा है कि हमने हमने फलाने जगह पर हमने उज्ज्वला गैस योजना के माध्यम से इतना काम किया है। लेकिन बजट का काम होता है, मतलब संसद में आपको ये बताना है मोटा मोटी तौर पर कि आपने हेल्थ के लिए क्या किया, कितना रखा है, आपने एजुकेशन के लिए कितना रखा है। और ये चीज़ें जो है वो कहीं मिस हो गई, रह गई, या फिर हम ये कह सकते हैं कि बीजेपी का यही स्वभाव है, बड़ी बड़ी बातें करना। तो बजट घोषणाओं के लिए नहीं है, घोषणाओं के लिए तो चुनाव आना है, तो चुनाव में घोषणा कर सकते हैं। लेकिन उन्होंने बजट के दौरान तो आंकड़े जारी नहीं किए और आंकड़े जो है वो दस्तावेज में उन्होंने अपलोड कर दिया। और जब जब दस्तावेज हम देखते हैं तब हमें पता चलता है कि पिछले साल की अपेक्षा इस साल उन्होंने बजट में हर जगह पर कटौती कर दी है। जैसे जैसे दिन गुजरता है तो महंगाई बढ़ रही है, तो जैसे महंगाई बढ़ रही है मतलब कि कल जो चीज़ आपने पाँच रुपए में खरीदी तो इस साल आप उसको छः रुपये सात रुपए में खरीद रहे हैं, तो इसका मतलब आपके बजट में क्या होना चाहिए, बढ़ोतरी होनी चाहिए। लेकिन इस बजट में, इस साल के भी बजट में 2023-24 के बजट में भी जो है वो कटौती हो रही है। इससे यह समझ आता है कि ये बजट जो है वो आम आदमी के लिए नहीं है। ये बजट कुछ खास लोगों को ध्यान में रखकर बनाया हुआ बजट है और चुनाव को ध्यान में रखकर अपनी घोषणाओं को बताने के लिए उन्होंने अपनी वाहवाही करने के लिए ये बजट दिया है।
अच्छा, कौन सी उन खास चीज़ है जिसके ऊपर में पूरा बहुजन समाज कहीं ना कहीं निर्भर है? कौन सी उन, उन खास बातों को लेकर, उन उन कौन से विभागों को लेकर कटौती हुई है जिसके कारण इस देश का जो बहुसंख्यक समाज है इसके ज़िंदगी के अंदर अंदर में परिवर्तन आएगा या फिर उसको नुकसान होगा या क्या होगा?
देखिए, वित्त विभाग जो होता है वो ये डिसाइड करता है कि किस क्षेत्र में हम पैसा खर्चा करेंगे और वो जो पैसा है, वो जो फाइनेंस जो वो जो पैसा है वो अमाउंट देश के राष्ट्रहित के लिए लगना चाहिए, राष्ट्र को मजबूत बनाने के लिए, देश के भविष्य पर खर्चा होना चाहिए ताकि जो या इन्वेस्टमेंट हो सके कि भविष्य में वो देश के लिए काम काम आए या देश के डेवलपमेंट के लिए काम आए। तो सबसे अगर हम आप देखें तो इतिहास उठाकर देख लो, एजुकेशन ही जो है सारे विकास की कुंजी है, लेकिन शिक्षा पर बजट जो है वो कहीं ना कहीं हमको नज़र नहीं आ रहा। आज का बजट भी जो बनाया है एजुकेशन पर, अगर हम उसे देखें पहली से बारहवीं कक्षा तक का बजट में देखें तो उन्होंने उस बजट को कहाँ इस्तेमाल किया है ये भी महत्वपूर्ण है। उस बजट का स्कॉलरशिप का कहीं जिक्र नहीं है। बजट का इस्तेमाल क्यों हो रहा है? कोरोना काल में जो लोग गैजेट इस्तेमाल नहीं कर पाए थे और पढ़ाई में जिसका खंडन हो गया, तो अब उनके लिए लगभग 200 चैनल्स जो है वो शुरू किए जाएंगे, इसके लिए बजट दिया जा रहा है। तो चैनल अगर शुरू होते हैं तो किसका बिजनेस बढ़ रहा है? तो आम आदमी के लिए क्या मिला? आपको क्या देखना है? टीवी देखना है, मतलब पहली से बारहवीं तक के बच्चों को क्या करना है, टीवी देखना है। तो आम लोगों के लिए ये हम कह सकते हैं कि जिस प्रकार से मोदी जी जैसे आए और उन्होंने कहा कि मैं तो फ़कीर हूँ, झोला उठाकर आया हूँ और चल दूंगा, तो कटोरा जो है वो वो मोदी जी के हाथ में नहीं है। आज देश के तमाम लोगों के हाथ में, सिर्फ बहुजन समाज के ही नहीं, जो जो इस देश के अंदर शोषित रहा है हजारों हजारों सालों से, आज भी उसके हाथ में कुछ नहीं आया है।
उसके बाद में स्वास्थ्य को लेकर किस तरीके से बजट में चीज़ें रही, जो हमने देखा कोरोना काल में कितने सारी समस्या पूरे देश ने झेला है। जो लोग कहीं ना कहीं अपने घरों को छोड़कर शहरों में चले गए और उसके बाद में फिर से उन्होंने गाँव में पलायन क्यों उनको करना पड़ा, और क्या फिर इस तरीके की से जो आर्थिक विकल्प है या फिर जो रोजगार के जो साधन संसाधन है ग्रामीणों के अंदर में, इलाकों में, इसमें कोई बढ़ोतरी हुई या नहीं हुई?
देखिए, सिर्फ हेल्थ को लेकर नहीं, मैं ये ये बताना चाहूँगी कि विकास के जो मायने हैं तो एजुकेशन के साथ साथ हेल्थ भी है और ग्रामीण क्षेत्रों में ग्रामीण डेवलपमेंट, रूरल डेवलपमेंट भी एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। उसके साथ साथ ग्रामीण इलाकों में रोजगार मिलना, वो उसके लिए भी एक योजना चलाई गई कि हर घर में जो है वो रोजगार मिलेगा। दूसरा किसान जो है, तो ये तमाम लोग गाँव में रहते हैं, तो इनके लिए अगर आप देखें तो हेल्थ के लिए इन्होंने कटौती की है। और 2022 से तो इसमें आंकड़े आपको बताना चाहूँगी कि 2022-23 में जो है दो दशमलव बीस प्रतिशत जो है वो उनका अमाउंट रहा पूरे पूरा बजट का। तो उसमें लगभग उन्होंने सैंतीस हज़ार करोड़ लगभग उनका पहले बजट था। अब उन्होंने घटा कर क्या कर दिया, छत्तीस दशमलव सात सौ पचासी करोड़ कर दिया है। मतलब लगभग एक हज़ार करोड़ का जो है इसमें कम कटौती की है। तो ये देखो, ये दशमलव कम हो रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि कुछ एक दो रुपये का कम ज़्यादा हो रहा है। ये क्या हो रहा है, ये हज़ार करोड़ की बात हो रही है। और हेल्थ में यही, हेल्थ में हुआ, यही जो चीज़ है एजुकेशन में भी हुई है, एजुकेशन में भी कटौती हुई है, रूरल डेवलपमेंट, तो इसके सारे आंकड़े जो है हमें लगता है कि तमाम लोगों को दिखाने भी चाहिए। तो मनरेगा में भी जो है वो तिहत्तर हज़ार करोड़ का पहले का बजट रहा, जो क्या करता है, रोजगार की गारंटी देता है। रोजगार गारंटी के तहत ये योजना आई थी, लेकिन अब उसका बजट कम करके साठ हज़ार करोड़ हो गया। तो ग्रामीण में भी जो लोग रहते हैं वो कौन लोग रहते हैं, कितने सवर्ण ग्रामीण गाँव में रहते हैं और कितने जो S C S T O B C जो है वो गाँव में रहते हैं। तो इसका अगर आंकड़ा हम देखते हैं तो लगभग नब्बे प्रतिशत जो S C S T O B C Bahujan Samaj है, माइनॉरिटीज़ है, वो गांव में रहता है। और आज भी रूरल डेवलपमेंट के नाम पर भी कटौती की जा रही है। अल्पसंख्यकों के साथ लगातार उत्पीड़न हो रहे थे, जैसे कि मुसलमानों के साथ पूरे देश के अंदर, और भी तमाम जैन सिख है तो उनके लिए भी एक अलग से मिनिस्ट्री है, लेकिन उसमें भी थर्टी एट परसेंट जो है वो कटौती की गई है। इसका मतलब पिछले साल की अपेक्षा इस साल हर चीज़ में कटौती की जा रही है। तो कहीं ना कहीं जिस विकास की लाइन को हम पकड़ना चाह रहे थे, महासत्ता बनना चाह रहे थे, अमृतकाल कह रहे हैं, तो इस अमृतकाल को हमने आंकड़ों में अगर हम देखें तो ये अमृतकाल नहीं, ये मृतकाल समझ आएगा।
देश के अंदर में आर्थिक जो मंदी से बहुत समय से जो जो देश जूझ रहा है और इसके अंदर में हम देखें तो इस देश का जो बहुसंख्यक समाज है और ये बहुसंख्यक समाज जो मेहनत का समाज है, ये जो मेहनत करने वाला जिसको हम भारत की असल तस्वीर कहते हैं, तो क्या इनके जेब में कितना पैसा बचेगा?
मतलब किसानों के किसानों की ही बात।
किसानों के किसानों को लेकर कितना हितकारी ये बजट रहा?
देखिए, किसानों ने एक साल से अधिक समय तक जो है आंदोलन किया, लेकिन अभी तक उनके लिए कुछ स्पेसिफाइड ऐसा अमाउंट आंकड़ा जारी नहीं हुआ है। सिंचाई के लिए उन्होंने कुछ आंकड़ा दिया है और वो भी जो है पिछले साल की अपेक्षा इस वर्ष का जो बजट है उसमें लगभग 2000 करोड़ का जो है वो कमतरता आई है, मतलब कि कमी आई है, कटौती की गई है, तो सिंचाई के लिए है। बाकी जिन मांगों को लेकर किसान सड़कों पर थे, जिन बातों को लेकर किसानों ने आंदोलन किया, अभी तक उनका उनको लेकर कोई आंकड़ा जारी नहीं हुआ है। हालांकि काफ़ी सारी घोषणाएं हुई कि फलाना करेंगे, किसानों के लिए स्टार्टअप, मोटे अनाज के लिए ऐसा करेंगे, वो करेंगे, लेकिन अभी तक कोई आंकड़ा उन्होंने जारी नहीं किया है।
एक मनुवादी मीडिया के माध्यम से लगातार चीज़ें ट्रेंड में चल रही है कि सात लाख रुपए कमाने, जो वर्ष भर जो कमा रहे हैं लोग, जो सात पाँच से सात लाख की जिनकी आय पूरे वर्ष के अंदर में है, उनको टैक्स नहीं देना पड़ेगा। इसको लेकर बहुजन समाज का किस तरीके से एक नजर रहेगा? क्या बहुजन समाज एक साल में सात लाख रुपए कमाता है, क्या लगता है?
देखिए, पहली बात तो ये एक साल में सात सात लाख कमाना मतलब लगभग पचास से साठ हज़ार का पेमेंट आपका होना चाहिए मंथली। अगर आप महीने में साठ से पचास से साठ हज़ार कमा कमा रहे हैं तो आप जो है वो उस टैक्स के जो स्लैब आया उसके हिसाब से आप टैक्स नहीं पे कर पाएंगे या फिर नहीं कर पा सकते, आपको आपको उसके लिए माफ़ी है, तो टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा। लेकिन दिक्कत ये है कि कोरोना काल में कई लोगों की नौकरियां गई और वो IT sector के के लोग कहो या फिर जो मजदूरी करने वाले लोग हैं उनकी भी नौकरियां गई हैं। तो ऐसे में टैक्स का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। ऊपर से ऐसे कितने लोग हैं खासकर बहुजन समाज में कि जो साठ से पचास से साठ हज़ार की नौकरियां कर रहे हैं आज की तारीख में, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर में आज लोग काम कर रहे हैं और लगभग सात से आठ साल हो गए नई नौकरियां नहीं आ रही हैं। तो गवर्नमेंट सेक्टर में या पब्लिक सेक्टर में हम ये कहें तो नौकरियां नहीं मिल रही। तो ये ये जो टैक्स लेने का विषय है या फिर टैक्स माफ़ी का जो विषय है, ये किसके लिए है, ये भी सवाल है। आज की तारीख में तमाम लोग जानते हैं कि अगर प्राइवेट प्राइवेट सेक्टरों की बात करें तो सबसे ज़्यादा वहाँ पर जो की पोस्ट है, जहाँ पर पचास से साठ हज़ार सैलरी मिलती है, उन पर ज़्यादा से ज़्यादा सवर्ण है, तो उनके लिए है। इसके लिए बहुजन समाज में खुश होने की कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे ऐसा लगता है।
अच्छा, ये जब कोरोना का समय आया उसके बाद में एक बहुत बड़े पैमाने पर बीजेपी की सरकार ने ये बड़ा जोर से डंका बजाया कि हम जो राशन है ये हम कहीं ना कहीं फ्री में दे रहे हैं। इसको लेकर बजट में एक खास चीज आई है, क्या बताएंगे इसको?
देखिए, इसके पहले मैं बहन मायावती जी का जो ट्वीट आया है उसके तरफ मैं आपको आकर्षित करना चाहूँगी कि बहन मायावती जी का क्या कहना है कि जो लोग हैं, लोगों की जो प्राथमिक ज़रूरतें हैं, उन ज़रूरतों को पूरा करना जो है वो कल्याणकारी राष्ट्र की संकल्पना संविधान के तहत ये कह सरकार की जिम्मेदारी है। ये नहीं कि उन्हें राशन बांटा जाए, जिंदा रहने के लिए उन्हें राशन बांटा जाए। अस्सी हजार अस्सी करोड़ लोगों को मुफ्त राशन देने की बात सरकार ने कही है, लेकिन यही बात अगर आप बहुजन समाज पार्टी के नेता के नज़रिए से देखें तो उनके हिसाब से ये है कि अस्सी हज़ार करोड़ जो परिवार है, जो लोग हैं, उनके घर के लोगों को अगर नौकरियां आप दे देते हैं तो आपको मुफ्त में राशन देना नहीं पड़ेगा। लेकिन व्यवस्था जो है, व्यवस्था क्या चाहती है, इस देश की मनुवादी व्यवस्था कहो या ब्राह्मणवादी व्यवस्था क्या चाहती है कि आप मांगते रहो, हम देते रहेंगे। मांगने से और इनके देने से क्या होती है, बेबसी और लाचारी जो है, जो गुलाम मानसिकता है, वो हमेशा दिलो दिमाग पर छाई रहती है। वहीं नेता क्या कहती हैं बहुजन समाज पार्टी की, उनका ये मानना है कि नौकरियां दे दो, वो अपने आप में काबिल हो जाएंगे, तो आपको उसके लिए कोई इस प्रकार की मुफ्त राशन की योजना नहीं चलानी पड़ेगी। और दूसरी बात, ये अस्सी अस्सी करोड़ लोगों को मुफ्त राशन दे रहे हैं तो इसका 135 करोड़ लोग हैं इस देश के अंदर, 80 करोड़ लोगों को दे रहे हैं, तो बाकी के जो लोग बचे हैं वो कौन लोग हैं जिनके लिए राशन का की व्यवस्था नहीं कर रही सरकार? ये वो लोग हैं जिनकी सैलरी 50 से साठ हज़ार तक है। और ये वो कौन लोग हैं, तो वो कहीं ना कहीं व्यवस्था को मजबूत बनाने वाले लोग हैं। तो जो जो व्यवस्था के शिकार लोग हैं वो आज भी शिकार हैं और इसीलिए उनके लिए अनाज की व्यवस्था हो रही है, उनके लिए नौकरियों की व्यवस्था नहीं हो रही है।
इसी के साथ ये पूछना चाहूँगा कि जिस प्रकार हम देख रहे हैं कि पूरा बजट कहीं ना कहीं इस देश के अंदर में पचासी बनाम पंद्रह के ही आ, समर्थन में और उनके विरोध में हमको कहीं ना कहीं देखने को मिलता है। ऐसे में रोजगार इस देश के अंदर में भारतीय जनता पार्टी ने बहुत ही बुलंदी के साथ कहा कि दो करोड़ रोजगार दे देंगे, पंचर बनाना भी रोजगार है, इसी के साथ साथ पकौड़े तलना भी रोजगार है। तो ये पकौड़े तलना, पंचर बनाना ये बरकरार रहेगा कि रोजगार के कोई नए विकल्प इस बजट में देखने को मिल रहे हैं?
मैं ये आपको बहुत ही ये कह सकते हैं बहुत दुख के साथ मैं ये बता रही हूँ कि रोज़गार को लेकर फ़िलहाल कोई भी बड़ी घोषणा नहीं हुई है। जिस प्रकार वो वो अपने जो क्या कहते हैं, अपने चुनावी घोषणाओं में जैसे जिस प्रकार से उन्होंने कहा कि हर साल दो करोड़ रोजगार देंगे, वो जैसी घोषणा रही थी, इस बार तो नौकरियों का नाम भी नहीं लिया। बेरोजगारी के आंकड़े तो छुपाए ही छुपाए, लेकिन नई नौकरियों को लेकर कोई बात नहीं कही। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तहत पाँच छः हज़ार वाली नौकरियाँ जो है वो देने की बात कही है, लेकिन कोई भी परमानेंट या फिर कोई मजबूत और सुरक्षित और सम्मानजनक नौकरी देने की बात अभी तक नहीं हुई है। तो ये युवाओं के लिए काफ़ी दुख की बात है।
जैसा कि आपने इस पूरे बातचीत के अंदर में देखा किस प्रकार पूरे देश के अंदर में जो बजट 2023 ये आया है, nirmla sitharaman के माध्यम से बजट को लाया गया। आप सोचिए कि किस प्रकार इस देश के अंदर में पाँच से सात लाख रुपए कमाने वाले लोगों को टैक्स पे करना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। तमाम इस देश के अंदर में स्वास्थ्य, रोजगार और जो नए आसार इस देश के अंदर में हम देखेंगे वैज्ञानिक शैक्षणिक शिक्षा के स्तर पर लेके, तो ये तमाम जो महत्वपूर्ण विभाग है, इन विभागों के अंदर में जो बजट होना चाहिए ये नहीं हो पा रहा है। इसके अंदर में जो बढ़ोतरी होनी चाहिए वो लगातार नहीं हो पा रही है।
एक और बात है कि महंगाई को लेकर भी कोई आ, कोई बड़ी घोषणा नहीं हुई कि महंगाई कम होगी, पेट्रोल के दाम कहो, डीजल के दाम कहो, कम होने की कोई बात नहीं कही है। अच्छा, अगर महंगाई को आपको क्या चीज़ें खरीदना है, क्या चीज़ें सस्ती हुई है, तो आप खिलौने खरीदें, जो खिलौने जो है बच्चों के लिए है, लेकिन वो, वो ऐसा कोई ये महत्वपूर्ण वस्तु नहीं है कि जिसे खरीद कर उसका इन्वेस्टमेंट बन पाए या फिर ये कह सके कि कोई काम की चीज़ हो। खिलौने खरीदने की बात कह रही हैं, साइकिल आप खरीद सकते हैं, टीवी खरीदिए, हाँ, और या
यानी हम बोल सकते हैं कि दैनंदिन जीवन जीने के लिए जो आवश्यक चीज़ें हैं उनमें को में कोई
उनमें कोई नहीं बदलाव आया है। जैसे कि सिलेंडर की बात ले लो, बिना बिना सिलेंडर के जो है आप आज सर्वाइव नहीं कर पा रहे। आज भी ग्रामीण में लोग हैं, लोग जो है अपने उसी ईंधन पर वापस आ गए, वो लकड़ियों का इस्तेमाल कर रहे हैं, वो गोबर से बने उपलों का इस्तेमाल कर रहे हैं, सिलेंडर की बात नहीं हुई है। वो कह रहे हैं कि आप टीवी खरीदिए, मोबाइल, इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदिए, मतलब गाड़ियाँ खरीदिए या फिर प्रयोगशाला में बने हुए हीरे खरीदिए, ये सस्ते हैं। महंगा महंगाई जो है, पेट्रोल का पेट्रोल का जिक्र नहीं किया, लेकिन पेट्रोल के दाम जो है वही रहेंगे, सिलेंडर के भी दाम वही रहेंगे और ये तमाम चीज़ें भी जो है कहीं ना कहीं बहुजन समाज को काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्ट करती है। ये सीधा प्रभाव मतलब प्रभाव पड़ता है इससे बहुजनों की ज़िंदगी में।
यहाँ पर हमने जो काफ़ी सारी यहाँ पर सवाल लिए, सवाल के जवाब आ, आपको रूबरू करवाए हैं किस प्रकार बहुजन समाज को इस पूरे बजट से उनके जेब में क्या आएगा, उनके हिस्से में क्या आएगा, उनको क्या मिलेगा, क्या नहीं मिलेगा। इस बजट को लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, प्रतिक्रिया में कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बने रहे the think के साथ, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।